साइन का inverse x over under root one minus x square. इसका हमने integration फाइंड करना है और इसकी लिमिटिंग वैल्यू भी दी हुई है। अपर लिमिट क्या है? अंडर रूट थ्री बाय टू और लोअर लिमिट है वन बाय टू। पहले हम चेक करते हैं कि ये साइन का इनवर्स अगर फंक्शन हो तो इसका डेरिवेटिव क्या होता है। अगर ये फंक्शन हो तो फार्मूले में इसकी वैल्यू दी होती है डेरिवेटिव के लिए one over one over under root one minus x square, मतलब ये वाला फंक्शन है और आगे उसका डेरिवेटिव है, ये तो बना हुआ है। अब जब पहले फंक्शन हो और उससे आगे मल्टीप्लाई हो रहा हो उसका डेरिवेटिव, तो फिर हम फंक्शन की पावर में एक ऐड करते हैं और उसी पे डिवाइड करते हैं। तो साइन का इनवर्स फंक्शन है, इसको तो इग्नोर कर देना है ना, ये तो उसका डेरिवेटिव integration सोल्व करते हुए इसके डेरिवेटिव का कोई काम नहीं, बस वो मतलब फार्मूले के मुताबिक होना चाहिए कि आगे डेरिवेटिव है। अब इसकी पावर वन है, साइन का इनवर्स की पावर वन है, तो एक और वन इसमें ऐड करेंगे, वन प्लस वन करेंगे। साइन का इनवर्स एक्स की पावर एक्स का स्क्वायर ओवर टू, मतलब one plus one over one plus one किया तो एक्स स्क्वायर ओवर टू आया। अब अपर लिमिट क्या है? अंडर रूट थ्री बाय टू और लोअर लिमिट है वन बाय टू, तो upper limit minus lower limit put करेंगे। पहले अपर लिमिट पुट करेंगे, वन बाय टू कॉन्स्टेंट है, हमने हम उसे शुरू में ले आए। अब साइन का इनवर्स एक्स की जगह पे पहले under root three by two put किया, अंडर रूट थ्री बाय टू क्योंकि इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर लिया, माइनस लोअर लिमिट साइन का इनवर्स एक्स की जगह पे one by two, one by two का स्क्वायर लिया। अब ये देखें under root three by two पे क्या वैल्यू देता है साइन का inverse, pi by three, pi by three value देता है। पाई बाय थ्री का स्क्वायर, क्योंकि होल का स्क्वायर है तो अंडर मतलब साइन पाई बाय थ्री पे ये वाली under root three by two value देता है। अगर under root three by two इसके साथ लगा हुआ है तो हमें ये फाइंड करना है कि वो कौन से एंगल पे साइन का inverse under root three by two value देता है, तो वो ये वाला एंगल है pi by three minus sine का इनवर्स वन बाय टू, मतलब कौन से एंगल पे साइन का इनवर्स ये वाली वैल्यू देता है one by two pi by six पे, तो होल का स्क्वायर है दोनों का, तो हम मैंने यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर में भी होल का स्क्वायर लेना है, तो यहाँ पे मैंने होल का स्क्वायर लिखा और वन बाय टू दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो रहे, तो pi square over three three the nine, pi square over six six the thirty six. अब दोनों का एलसीएम लिया, ब्रैकेट के अंदर वाला सोल्व करना है पहले, एलसीएम लिया छत्तीस नौ चार छत्तीस, चार पाई स्क्वायर माइनस ये वाला पाई, क्योंकि इसके नीचे छत्तीस है तो वन ये खुद ही अपन वन के साथ मल्टीप्लाई होके इसे एज it is लिखना होता है, माइनस पाई स्क्वायर। अब four four pi square minus pi square तो थ्री पाई स्क्वायर आएगा ओवर छत्तीस, थ्री वन द थ्री, थ्री टू द सिक्स। अब पाई स्क्वायर ओवर ये ट्वेल्व टू से मल्टीप्लाई होगा तो ट्वेंटी फोर बन जाएगा। यही इसका आंसर।